अब्रीवन आज इस वीडियो दे विच असी डिस्कुस करांगे कुरंट अफेर्स दिसम्बर एट और नाई जूस है विच कंट्री इस गॉइंग तू होस्ट ट्रिपल ए एशिया कप टू थाउजन ट्वेंट वेंटी वान ठीक है जी दो जार इकी दे विच केंदा एशिया कब केड़ी कंट्री होस्ट करन जा रही है आंसर इस शिरी लंका होर की इंपोर्टेंट है एदे बारे एक्चली इनू होस्ट करना सी 2020 विच पाकिस्तान ने बट ड्यू टू कोवेड करके इनू सस्पेंट कर देता गया ठीक है पोस्ट पॉन कर देता गया है तेह उन कब पहली वर कदों होया सी 1984 शार जा उइसक Understood भीर का ठीक है इंडिय केडी टीम है जडी मोस्ट सकस्थ स्टीम बननी जान दी है इंडिया ने नू बाइकॉट भी किता है तो इसलाक भीुक कुट भी मुस्ट विकट्स केने लें याने ते मुस्ट विकट्स केने लें याने ओ भी शिरिलंका दे मलिंगा ने लें याने ठीक है जी। सब तधर आण करने बना यह जै सुर्या भॉम शिरिलंका। नेक्स है जर्नलिस्ट ऑथर राजकमल जहा है जर्नलिस्ट आथर्ड रबिंद्रानाथ टैगोर लेटरी प्राइस फॉर इस नोबल दिए याद रखना है एक कोशन हो रहे था बंजन्दा भी दसिटी अंड दसी नोबल किने लिखा है राजकमर जहाने क्यों ठीक है जी क्यों क्योंगे न्यूस भी चाहता है एद्धा भी कोशन पुछ सगदा है वस अनौस्ट वस अनौस्ट ऑनलाइन अनौस्ट किता गया है किते अनौस्ट किता गया है एनू दन आंसर इस देन्मार्क ठीक है जी ते हो रहे दे बारे अड़न इन्फोर्मेशन नहीं है कि जी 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 एड़न नहीं नहीं फस्ट इंडिया नहीं फ्टू रेस नौस्ट जित्या है किते ओर इसी बहरी जी ते एक एडी स्टेट नौ बिलॉंग कर देने मूंबई महराश्टा नौ बिलॉंग कर देने ठीक है अल इंडिया रेडियो राइटर मधुकर गंगाधर पासिज अवे अल इंडिया रेडियो वस इस्टैब्लिश्ट ओन ठीक है जी एक राइटर ने मधुकर गंगाधर ठीक है कहने कि एदे भी चेही पुछ रहे है कि दसो अल इंडिया रेडियो को दो इस्टैब्लिश किता गया सी, 1936 ते बिच, यह दो फेमिस वोक सी, तुसे इना नो एक बार रीडिंग दे लिए हूँ, ठीक है, मेजर जो कोशन्स होर इंटरेट तो बन सक देने हूँ है, की All India Radio, लार्जेस्ट रेडियो नेटवर्क है वोर्ड दा, ठीक है जी, All India Radio, Officially known since 1957 as Akashwani, ठीक है, 57 तो इन्हों अकाश्षवानी कहन लग पाया, Akashwani means, Wise from the Sky, Establish करो है, 1936 ते विच, ठीक है, इदा हैड़कॉर्टर कि थे हा, New Delhi दे वेच है, The Indian Council of Agriculture Research has won the prestigious international king, Boomy Bowl World Soil Day Award for 2020, World Soil Day is celebrated on, कोदो मनाया जानदा है, 5 September नू, World Soil Day मनाया जानदा है, बसे याद रखना कि Indian Council of Agriculture Research, इन्हें अवार्ड जित्तिया है, International King Boomy Bowl Award, जड़ा कि World Soil Day वाले दिन जित्ता गिया है, The award was presented annually by the Food and Agriculture Organization, FAO दे द्वारा दित्ता जानदा है, International Organization है, ठीक है, एदे हैड दा नाम याद रख्यो, इदा हैड़कोर्टर किते है, रो मिटली established को दो ही है, ठीक है, तो ए मेंड में चीजाने इन्हों याद रखना है, ठीक है, और ए वाड दिया किते जाएगा, Bangkok, Bangkok दिविच, ठीक है, Thailand, Bangkok दिविच जित्ता जाएगा, India is ranked at dash place in the climate change performance index, CCPI 2021, released on 7 December 2020, ठीक है, India the caddy place आई है, climate change performance index दिविच 10th, ठीक है, ए ज़रूरी है, याद रखना है, देखो, अगर थोड़ा जाएगा, इस graph दी तरफ देखिए था, top 3 position किसे दिया नहीं है, ठीक है, किसी ने भी ओ target achieve नहीं किता, 4th ते Sweden है, then UK, Denmark है, India 10th position दे है, ठीक है, जे इंडिया दी यसी पुरानी records देखिए था, 2020 विचे 10th दे है, इस तो previous 2019 चे 9 ते सी, 2018 दे विचे 11 है, मतलब, top 10 position विच इंडिया पिछले 2 सालां तो आ रहा है, ठीक है, second time in a row, top 10 position विचे है, ठीक है जी, तो 48, sorry, 58 economies दे विचे है, calculation होई है, India was at 9th spot last year, अलरड़ी आप टोल यू, तस्ता में तोनू, only 2 G20, G20 nations दे विचे हो, सिरफ दो कंट्री दी टॉप देने, कड़ी कड़ी है, UK and India, ठीक है जी, यहनों याद रखना है, Prime Minister Narendra Modi has, inaugurated and addressed the, virtual edition of the India, Mobile Congress 2020, on 8th December 2020, through video conference, what is the theme of this year, ठीक है जी, इना ने, आज जदी dates सारे, virtual edition ही चल रहेने, अनलाइन ही चल रहेने, तो Indian Mobile Congress, किस दिन होई या, 8th December 2020, तो एस साल दा थीम की सी, इस साल थीम सी, inclusive, innovation, smart, secure and sustainable, ठीक है जी, एक क्यों मनाया गया सी, आतम निर्भर भारती, और डिजिटल इन्क्लूसिबिलिटी, इना चीज़ां दे लई, ठीक है, इना नू, और गनाइस के ने किता सी, Department of Telecommunication, Government of India द्वारा एहे, और गनाइस किता गया सी, and Seller Operation Association of India, याद करे हो, बस से दे, तीम नू जरूर याद कर लियो, और किस दिन मनाया, किस दिन होंता है, एह याद कर लियो, एही important है, जनेवा-based United Nation Conference on Trade and Development has awarded the 2020 United Nation Investment Promotion Award to Invest India, ठीक है जी, देखो, Invest India एक initiative या Indian Government दा जनू अबार्ड मिलिया है, ठीक है, ते, इन्वेस्ट इंडिया दा CEO कौन है, दीपक भगला, याद रखना है, ठीक है, तो, इन्वेस्ट इंडिया एक non-profit venture है, ठीक है, केदे द्वारा, केदे अंडर चलदा है, Department of Promotion of Industry and Internal Trade, एक केदी मिनिस्ट्री दे अंडर रौन दा है, डिपार्ट्मेंट, इटीज अंडर Ministry of Commerce and Industry, तो, वू इस दा, मिनिस्ट्र आफ कमर्स and Industry, प्यूश कोईल, फिनांस मिनिस्ट्र रौन है, शरीमति निर्मला सीतर रौन, ठीक है, इन्वेस्ट इंडिया कदो इस्टैबलिश किता गया सी, 2019 विच, हैड़कॉर्टर किते है था, न्यू डेली विच, देखो, देखो, 27th January 2019, ठीक है जी, इस तो पहला, ठीक है जी, एक दो बनेया है, साई जनवरी, 2019 विच, बनेया है इडिपार्टमेंट, क्योंकि इस तो पहला, इस डिपार्टमेंट ता नाम किसी, Department of Industrial Policy and Promotion, ओधा नाम चेंज करके की रखता, Department for Promotion of Industry and Internal Trade, ठीक है जी थोड़ी जी हम बेसिक चीज जने याद कर लियो आज अंदा पेपर वेचे भी फू है जी किसने लांच किता है फिट इंडिया साइकलांथ कैमपन नू एक किता है स्पोर्ट्स मिनिस्टर किरन रिचु जी ने ठीक है जी एन नहीं बहुत है बस एदे वीचे नहीं याद रखें स्वीडन दे डिप्लैंटेस वेनेजूला दे रोजास ए दो ने जना ने वर्ल्ड अथलीट ऑफ द येर मेल और फीमिल दा अवोर्ड जित्या है फू वर्ड विनर इन टू थाउजन नाइटी ठीक है याद रखना मेल और फीमिल ठीक है जी तो और मैं उसी स्मिट्रीच लिख्या होगा है तो दो जार उन्नी दे विनर एस ठीक है जी ए थोड़ी इन्फर्मेशन याद कर ले ना बास ए नहीं इना दे नाम जरूर याद रखना कौन केडी कंट्री दा ए जरूर याद रखना है ठीक है इना दे नाम पूरे याद रखने ने और कौन केडी कंट्री दा ए वि याद रखना है तो दोनों ही अपनी कंट्री दे फर्स्ट रिसेप्टेंस ने जनन वे प्रिस्टीजिस अवार्ट्स मिले ने ठीक है ट Cricketkeeper vetsman Patel has announced his retirement from all form of cricket. He helps from which Indian state? ठीक है जी? Parchif Patel ने की किता है, retirement announce कर देती अपनी cricket तो 1018 स्टेट नू बिलॉंग कर देने, Gujarat नू International Anti-Corruption Day is observed annually on 9th December to raise public awareness for anti-corruption. What is the theme of 2020? ठीक है जी? किस दिन मनाया जान दा International Anti-Corruption Day? 9th December नू ऐसाल दा theme की सी, recover with integrity. The historical fort cities of Gowalir and Urcha have been included in the list of UNESCO World Heritage Cities under its the World Heritage City Program. These are situated in which state? तो ए शेर केडी स्टेट च पैंदेने? इनना नू historical fort cities के जान्दा काफी बड़े-बडे महल ने थे. ठीक है इन केडी list विच इंक्लूड किते गए ने? UNESCO धी World Heritage Cities धी list विच. ये दोनों केडी स्टेट विच ने? मद्या परदेश ने. ठीक है तो थोड़ा जाए याद कर लिए कि UNESCO धे डिरेक्टर काउन ने तो UNESCO धे Headquarter के थे हैं फ्रांस विच है. ठीक है? World Highest Mountain Peak, Mount Everest. World Highest Mountain Peak ये है, Mount Everest है. Has become tall by 86 cm as per survey conducted jointly by Nepal and China. ठीक है? Now, new height of Mount Everest has been calculated at dash meters. किनी ये new height 8848.86 हो गई है. तो ये Mount Everest किते पेंदा है? नेपाल विच पेंदा है. एक Greater Himalayas दा पार्ट है. ठीक है? साधी Himalayan range तिन पार्ट तो डिवाइड है. तो ये जड़ा Mount Everest है, एक Greater Himalayas पेंदा है. और ये निपाल दे विच ओंदा है. ठीक है जी? एक चीजा ने याद रखनी आने. ठीक है? एक किमे बादरी आया है, हौली हौली पहाड. एक Tectonic activity हुन दी है. मतलब एदर एक Eurasian plate है. एदर एक Indian plate है. एक दोनों ही ऐसी करके अपने थे पहाड बने हुए ने. एदरों मूव कर रही है, एदरों मूव कर रही है. जे दना माउंटेंस के ऊपर नो थोड़ जा बाद रहा है. ठीक है जी? प्लेट संदियाने. जोग्रफी दा कंसेप्ट है. बस मैं जने पढ़ी है. उदली इसी हो जाएगा. It is 0.86 meter more than a previous measurement done by India in 1954. इंडिया ने पहला किता सी है ठीक है जी? इंडिया ने भी जी पहला measurement किती है कदो 1954 दे वेचे ठीक है जी? इन फीट दन्यू एलवेशन फीट्स दे विच तुसी याद कर ली है जी, एलवेशन नी होगी है. ठीक है जी? और about 3 feet higher than Nepal's previous claim. मतलब नेपाल दे पुराने claim तो भी है 3 meter बटी होगी है. अधिवेचे नू कहनदे ने मौंट कोमो लंगमा एंड नेपाली जी लेंगवेचे नू कहनदे है सागर मत हाओ. ठीक है? याद कर ले. वाचिंग दिस वीडियो अगर ये था वनू वीडियो पसांद है ये था प्लीज इन लाइक करो, कमेंड करो, ते शेर करो अथे साथे यूट्यूब चैलन नो सब्सक्राइब करो, एदन या होग वीडियो सेखनली, थैंक्यों.